नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग class 12 का ज्योग्राफी यानी भूगोल का टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा और नीचे कमेंट करके और लाइक करके अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। चैनल पर नहीं आया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर क्या दिया गया है, आधुनिक मानव भूगोल का जन्मदाता किसे माना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा देखते हैं आप सभी टिक लगाएंगे क्या, रेटजेल। ठीक है, तो दोस्तों मैं एक चीज आपको बता दूं कि कल जो economics का एग्जाम हुआ है और उनका ऑब्जेक्टिव टाइप का जो क्वेश्चन था उसमें मॉडल पेपर से बहुत कम क्वेश्चन देखने को मिला है। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट होगा कि मॉडल पेपर को एज अ हिंट लीजिएगा कि वो बता रहा है आपको कि किस किस टॉपिक से आपको पढ़ के जाना है। तो इसलिए हर एक चीज को थोड़ा डिटेल में थोड़ा स्टडी करके जाइएगा। मैं कोशिश करता हूं कि जितना क्वेश्चन है उसके अंदर से जितने क्वेश्चंस बनते हैं उसे मैं बता देने की कोशिश करता हूं। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको जो पहला क्वेश्चन है इसका मैं थोड़ा डिटेल आप लोग को बता देता हूं कि मानव भूगोल में भूगोल की प्रमुख हिस्से जिसके अंदर मा, हम मानव की उत्पत्ति से लेकर वर्तमान समय तक उसके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, कहां से? मानव की उत्पत्ति से लेकर वर्तमान समय में उसके पर्यावरण के साथ संबंधों का अध्ययन किया किसमें किया जाता है? मानव भूगोल में किया जाता है। ठीक है, किसमें किया जाता है? मानव भूगोल में। आधुनिक मानव भूगोल के जन्मदाता जो है जर्मन भूगोलवेत्ता, ये कहाँ के भूगोलवेत्ता थे दोस्तों? जर्मन के भूगोलवेत्ता थे जिसका नाम था फ्रेडरिक रेटजेल। क्या नाम था? फ्रेडरिक रेटजेल। और उन्होंने अपनी परिभाषा में क्या कहा था? मानव भूगोल मानव समाज और धरातल के बीच संबंधों को संश्लेषित अध्ययन है। धरातल के बीच का क्या है? संश्लेषित अध्ययन है। फिर से सुन लीजिए, मानव भूगोल मानव समाजों और धरातल के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। ठीक है, और रेटजेल ने यह परिभाषा अपनी पुस्तक, याद रखिएगा रेटजेल का एक बुक था उसका नाम क्या था? एंथ्रोपोजियोग्राफी, एंथ्रोपोजियोग्राफी। ठीक है, उन्होंने ये परिभाषा कहां दिया था दोस्तों? एंथ्रोपोजियोग्राफी में। ये भी पूछा जाता है, उनका परिभाषा भी आपको पूछा जा सकता है कि ये परिभाषा किसका है आप बताइए, या एंथ्रोपोजियोग्राफी जो है किसके द्वारा लिखा गया है ये भी बताइए। तो आप सभी याद रखिएगा इस क्वेश्चन से दो तीन क्वेश्चंस जो बनते थे मैंने आपको बता दिया। ऐसे ही तैयारी करके आपको जाना है ताकि आपका एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटे। मैंने economics का भी तैयारी ऐसे करवाया था दोस्तों ताकि जो है उन लोग का क्वेश्चन छूटे नहीं, और जिन्होंने जो पूरा ध्यान से सुना है उसका एक भी क्वेश्चन जो है नहीं छूटा होगा। ठीक है, इसलिए डायरेक्ट आंसर्स को नहीं करना है। ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया यहाँ पे आप देख सकते हैं, पूछा गया है निम्न में से कौन प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता रेटजेल के शिष्य थे। ठीक है, तो रेटजेल का शिष्य के बारे में पूछा गया दोस्तों, सबसे फेमस जो है वो है आपका मिस एलन सेम्पल। ठीक है, तो यहाँ पे इनका नाम याद रखिएगा, कभी-कभी इनका पूरा नाम भी याद रखना जरूरी पड़ जाता है। इनका नाम है एलन चर्चिल सेम्पल। ठीक है, एलन चर्चिल सेम्पल। ठीक है, इनके बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूं, जब ये टॉपिक दिया गया है तो हो सके एग्जाम में इसके अंदर से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। इनका जन्म एक किसान परिवार में हुआ था दोस्तों। कब हुआ था इनका जन्म? 1863 में हुआ था। कब हुआ था? 1863 में। एक डेट याद रखिएगा इसके साथ ही, एक डेट है आपका 1891, से 195 1895 के बीच, ठीक है, 1891 से 1895 के बीच इन्होंने कौन सा जगह दोस्तों याद रखिएगा, लिपजिंग। कौन सा जगह? लिपजिंग, ठीक है। लिपजिंग में जो है रेटजेल की शिष्या बनकर जो है भूगोल की विशिष्ट शिक्षा प्राप्त की। किसका शिष्या बनकर? अभी हम लोगों ने जिनका नाम पढ़ा, जो मानव भूगोल के जन्मदाता जिन्हें माना जाता है रेटजेल, इनका जो है शिष्य बनकर जो है ये क्या उन्नीस सौ अठारह सौ इक्यानवे से लेकर अठारह सौ पंचानवे तक अध्ययन किया। किसका? भूगोल का, ठीक है। और उन्होंने जो ये आप देख रहे हैं, क्या नाम है इनका, मिस एलन सेम्पल, ठीक है। इन्होंने अधिकांश लेख अमेरिकन जियोग्राफिक सोसाइटी एवं जियोग्राफिकल जर्नल में प्रकाशित किया। इनका अधिकतर जो है लेख जो है प्रकाशित हुआ था जियोग्राफिकल जियोग्राफिकल सोसाइटी और जियोग्राफिकल जर्नल में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। ये जो सैंपल जो है निश्चयवाद, याद रखिएगा सैंपल के बारे में पूछा जाता है किस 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 विचारधारा के मानने वाली थी, तो निश्चयवाद किसका दोस्तों, यहां मैं लिख देता हूं निश्चयवाद, ठीक है। निश्चयवाद की अग्रणी विद्वान मानी जाती थी, ठीक है। कौन? एलन सेम, एल, मिस एलन सेम्पल जो है निश्चयवाद की अग्रणी जो है विद्वान मानी जाती थी, याद रखिएगा, ठीक है। कुछ कुछ चीज बताते जा रहे हैं, उसको साथ साथ में नोट करते जाइएगा, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप सभी से कहा कि थोड़ा अगर आप लोग डीप में पढ़िएगा तो कोई भी क्वेश्चन घुमा के पूछा आप लोग आंसर आराम से दे दोगे। तो जिन्होंने ध्यान से सुना तो वो फट से इसका आंसर दे देंगे कि एंथ्रोपोजियोग्राफी यानी मानव भूगोल पुस्तक किसने लिखा है, तो आपका ऑप्शन बी जो होगा फ्रेडरिक रेटजेल जो होगा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद का क्वेश्चन हम लोग देख सकते हैं दोस्तों, पूछा गया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि जियोग्राफी जेनरलिसिस के जो लेखक है वो कौन है, तो इसका हो जाएगा बर्नार्ड वेरेनियस, बर्नार्ड वेरेनियस, ठीक है। तो दोस्तों इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग को जानना जरूरी है। वर्तमान भूगोल संस्थापकों में से ये जो है एक है दोस्तों, और ये एक परिवार में जो है पर्सनल टीचर के रूप में पढ़ाते थे, जहां इनका भूगोल के प्रति जो है रुचि दिन ब दिन बढ़ते जा रहा था। जहां ये जो है कुछ अंतर्राष्ट्रीय व्यापारियों के संपर्क में आए, उन व्यापारियों ने जापान के बारे में जो है जानकारी की आवश्यकता थी। उन व्यापारियों को किसके बारे में जानकारी की आवश्यकता थी? जापान के बारे में, क्योंकि वे लोग जो है जापान से व्यापार करते थे। इसलिए जो वेरेनियस महोदय जो है उनकी मदद करने के लिए जापान और थाईलैंड प्रादेशिक का वर्णन किया, यानी उन्होंने एक बुक लिखा जिनका नाम था regional description of Japan and Siam, ठीक है। तो ये श्यामा जो है डिनोट करता है दोस्तों थाईलैंड को, जापान और थाईलैंड के बीच का संबंध को उन्होंने इस बुक के जरिए बताया। तो जिसके बाद जो है एम्स्टर्डम के व्यापारियों को काफी ज्यादा मदद मिला, और इस बुक को लिखने के बाद अनुभव द्वारा उन्होंने ये विचार आया कि किसी क्षेत्र विशेष का भूगोल यानी स्पेशल ज्योग्राफी का जो है ज्ञान विज्ञान तब तक योगदान नहीं हो सकता जब तक कि सामान्य अवधारणाओं को ना जोड़ा जाए, जब तक कि सामान्य अवधारणाओं को नहीं जोड़ा जाए। और इसके बाद उन्होंने इस विचार से अपनी पुस्तक जियोग्राफिया जेनरलिसिस, क्या लिखा? जियोग्राफिया जेनरलिसिस, जो कि आपका क्वेश्चन पूछा गया वो लिखा, जिसे हम लोग सामान्य भूगोल, ठीक है, जियोग्राफिया जनरलिसस लिखी, जिसमें उन्होंने सामान्य अवधारणा को जो, जिसमें उन्होंने भूगोल का जो है सामान्य अवधारणा जो है उसको उन्होंने इस बुक में शामिल किया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और काफी ज्यादा ये बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, क्या पूछा गया है, ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नाम पुस्तक निम्न में से किसने लिखी, ठीक है। तो ये फट से कोई भी आंसर दे देंगे, जिन्होंने क्लास 9 और 10 के स्टूडेंट होंगे वो भी इसका आंसर दे सकता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार्ल्स डार्विन, ठीक है। तो दोस्तों याद रखिएगा चार्ल्स डार्विन जिन्होंने इस पुस्तक में जो आप देख पा रहे हैं ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, तो जिसमें उन्होंने अपनी पुस्तक में प्राकृतिक चयन के माध्यम से प्रजातियों की उत्पत्ति या जीवन के लिए संघर्ष का वर्णन किया है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा चार्ल्स डार्विन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे चलते दोस्तों, क्या पूछा गया, मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, ये किसने कहा, ठीक है। तो अस्थायी परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है ये पूछा गया, ये किसने कहा। तो अभी मैंने बताया था कि जो उनके रेटजेल की शिष्या थी कौन, कुमारी सेम्पल, उन्होंने इसके बारे में बताया था। तो ये करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन जो होगा आपका सी बिल्कुल करेक्ट होगा। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया है, नियत नियतिवाद के विचारक कौन थे। तो नियतिवाद के विचारक जितना भी आप ऑप्शंस देख रहे हैं इसमें से वो सभी इसके विचारक थे, तो ऑप्शन डी जो हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। ये इसके बाद वाला जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये आपका मॉडल में सेट में भी पूछा गया और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी काफी बार पूछा गया क्वेश्चंस में से है। किसने कहा मानव प्रकृति का दास है, तो किसने कहा मानव प्रकृति का दास है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका अरस्तु जो होगा करेक्ट हो जाएगा, अरस्तु जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो है इसके बारे में थोड़ा डाउट में होंगे इससे पहले वाला क्वेश्चन में, उसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूं कि नियतिवाद का मतलब क्या होता है। इसका दूसरा नाम होता है निश्चयवाद। नियतिवाद को ही क्वेश्चन घुमा के पूछ देगा आपका एग्जाम में, निश्चयवाद। तो याद रखिएगा नियतिवाद का ही दूसरा नाम है क्या, निश्चयवाद। मानव भूगोल में मानव भूगोल के अध्ययन की इस विधि के अनुसार मनुष्य प्रकृति का दास है। इस विधि के अनुसार क्या मानते हैं, मानव किसका दास है, प्रकृति का दास है। अर्थात प्रकृति ही मानवीय क्रियाकलापों को क्या करता है, नियंत्रित करता है, नियतिवाद के अनुसार, ठीक है। तो दोस्तों कुछ कुछ आपका विधि है उसको आपको याद रखिएगा कि मानव भूगोल के अध्ययन में अपनाई जाने वाली तीन प्रमुख विधि के बारे में आप लोग जरूर पढ़ के जाएगा। एक नियतिवाद जिसका बारे में अभी हम लोगों ने पढ़ा, उसके बाद संभावनावाद और दूसरा है, उसके बाद तीसरा है व्यवहारवाद। और नियतिवाद और संभावनावाद के बारे में पूछा गया क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देख रहा था मैं। तो नियतिवाद और संभावनावाद को जो है दोस्तों परंपरागत अधिगम की विधियां भी कहते हैं। उसके बाद अभी आया है नया व्यवहारवाद, ठीक है। तो ये तीन विधि आप लोग जरूर तैयार करके जाइएगा, नीति, नियतिवाद यानी निश्चयवाद जिसको हम कहते हैं, उसके बाद संभावनावाद, उसके बाद व्यवहारवाद, ठीक है। नीतिवाद और संभावनावाद को जो है परंपरागत अधिगम विधि कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए जो उसके बाद का क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि किसने कहा मानव प्रकृति का दास है, तो किसने कहा दोस्तों, अरस्तु ने कहा है, ठीक है।
मानव जो है प्रकृति का दास है और मानव स्थान विशेष के पर्यावरण के अनुरूप ही अपने जीवन जीने का मजबूर होना पड़ता है, अपने जीवन जीने को उन्हें मजबूर होना पड़ता है। फिर से सुनिए, मानव जो है प्रकृति का दास है और मानव को स्थान विशेष के पर्यावरण के अनुरूप ही अपने जीवन को जीने को मजबूर होना पड़ता है। नियतिवाद की इस विचारधारा को वर्तमान में विशेष महत्व नहीं दिया जाता है, जैसा कि आप लोग परिभाषा देखकर ही समझ चुके हैं। लेकिन प्राचीन समय में जो है हिप्पोक्रेटस और अरस्तु जैसे दार्शनिकों ने इस विचारधारा को वो लोग मानते थे। कौन? अरस्तु और हिप्पोक्रेटस जो है इस विचारधारा को मानते थे, ठीक है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा गया यहाँ पे देख सकते हैं। पूछा गया है भौगोलिक अध्ययन की नवीनतम विचारधाराओं में से निम्न में से कौन सा सम्मिलित है, ठीक है। तो अभी जो है दोस्तों प्रत्यक्षवाद भी है, अभिव्यवहारवाद भी है और मानवतावादी, इन तीनों को अभी शामिल किया गया है, ठीक है, नवीनतम विचारधारा में। तो आपका ऑप्शन डी जो हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। उसके बाद का क्वेश्चन मैंने अभी आपको कुछ विधि के बारे में बताया, क्या क्या, नियतिवाद यानी निश्चयवाद, संभावनावाद। तो देखिए संभावनावाद से क्वेश्चन आ चुका है। तो संभववाद शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम किसने किया था? संभववाद का शब्द का प्रथम प्रयोग जो है फेवरे ने किया था। तो आपका ऑप्शन जो होगा यहाँ पे सी जो हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। संभावनावाद के बारे में थोड़ा सा जानिएगा दोस्तों। संभावनावाद इस भावना में सर्वप्रथम फ्रांसीसी भूगोलवेत्ता जो है पुनर्स्थापित किया गया, जिनका नाम था आपका पॉल विडाल डे ला ब्लाशे, ठीक है, पॉल विडाल डे ला ला ब्लाशे, ठीक है, ये कुछ नाम था, आप लोग बुक में चेक कीजिएगा एक बार। उनका लेख से ये प्रारंभ हुआ था। बाद में जो है फ्रांसीसी विद्वान आते हैं जिनका नाम आप देख पा रहे हैं, फेवरे जो है वो आते हैं और उन्होंने जो इसका कॉन्सेप्ट था उनको सबके सामने रखा और इसका नाम दिया संभववाद। उन्होंने इसका नाम क्या दिया? संभववाद, ठीक है। तो इसीलिए जो है सर्वप्रथम इस शब्द का प्रयोग जो है स्टार्टिंग किया था, आपका याद रखिएगा कौन? पॉल विडाल डे ला ब्लासे, ठीक है। लेकिन इस शब्द को जो है सबसे पहले जोड़ा किसने? आपका फेवरे जो होगा आपका करेक्ट होगा, ठीक है। फ्रांसीसी विद्वान थे ये जिन्होंने संभववाद का नाम दिया इसे, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 पे देख सकते हैं क्या पूछा गया, निम्न में से कौन सी विचारधारा का कथन है कि रुको और जाओ, ठीक है, तो रुको और जाओ। तो यहाँ पे आप देख के जिन्होंने मॉडल सेट प्रैक्टिस किया होगा वो फट से लगा देंगे क्या, नवनियतिवाद, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि कल का एग्जाम हुआ उसके बाद से थोड़ा सा हम लोग को इसके बारे में जानकारी ले लेना जरूरी है। कहीं से भी घुमा क्वेश्चन पूछे तो आप लोग अब फंसिएगा नहीं, ठीक है। तो नवनियतिवाद को रुको और जाओ के नाम से जाना जाता है या कहा जाता है, क्योंकि इसका मानना है कि यदि मानवीय गतिविधियां, मानवीय गतिविधियां यानी प्रदूषण का बात की जा रहा है, मानवीय गतिविधियों में प्रदूषण लंबे समय के लिए नुकसान पहुंचाता है तो ऐसे गतिविधियों को रोकना चाहिए। ऐसे गतिविधियों को क्या करना चाहिए? रोकना चाहिए, अन्यथा मानव हर चीज कर सकता है जिसे पर्यावरण करने देता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नवनियतिवाद का ये कंसेप्ट है, रुको और जाओ, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 पे देख सकते हैं क्या पूछा गया, संसार में सबसे अधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है? तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा, आपका क्या हो जाएगा, एशिया, आपका एशिया जो हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या पूछा कि एशिया से रिलेटेड क्वेश्चंस कई अगर आपको एशिया देखने को मिला है तो एशिया से रिलेटेड आपको कुछ क्वेश्चंस बता देते हैं, कहीं की पूछ सकता है, ठीक है। तो संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया है, ठीक है। किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? तो एशिया को कहा जाता है, याद रखिएगा। किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? मानव का घर कहा जाता है, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपका हो जाएगा एशिया जो हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ये एशिया से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस थे जो कि मैंने बता दिया, पूछे जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद पूछा गया क्या, निम्न में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? तो जनसंख्या वृद्धि लिखा गया यहाँ पे देखिए, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए अफ्रीका जो हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इससे रिलेटेड भी मैं आपको कुछ क्वेश्चंस बता देता हूं ताकि आप लोग एग्जाम में परेशान ना हो। एक क्वेश्चन पूछा गया था बहुत पहले कि किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो अफ्रीका को जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि किस महाद्वीप को विकास की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह, भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है किस महाद्वीप को? तो होगा आपका अफ्रीका। क्यों दोस्तों? क्योंकि अफ्रीका में जो है विकास की अधिक संभावना होने के कारण अफ्रीका महाद्वीप को भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है। इस महाद्वीप की खोज जो है यूरोपवासी डेविस लिविंगस्टन और हेनरी स्टेनले ने किया था। हेनरी स्टेनले ने किया था। अफ्रीका में सर्वाधिक जैव विविधता भी पाया जाता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अफ्रीका महाद्वीप जो है, जिससे एक ऐसा महाद्वीप है जिससे तीनों रेखाएं गुजरती है आपका, ठीक है, आपका कर्क रेखा भी, भूमध्य रेखा भी और मकर रेखा भी, तीनों रेखाएं गुजरती है। तो यहाँ पे जो है आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा जो है यहाँ पे जैव विविधता भी इसी कारण से भी पाया जाता है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं महाद्वीप का डीप डीपली वीडियो लाऊं तो आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं काफी अच्छे से इस चीज को एक्सप्लेन कर दूंगा, क्योंकि मैं जो है ज्यादातर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट में से जियोग्राफी है, तो इसलिए मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन करके आप लोग को सेपरेट वीडियो में बता सकता हूँ, ठीक है। नीचे आप लोग कमेंट कीजिएगा कि आप लोग क्या चाहते हैं या नहीं, जैसा होगा आप लोग का डिमांड वैसे काम किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या, अफ्रीका जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद का क्वेश्चन देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले निम्न में से कौन से कारक है? तो यहाँ पे जलवायु भी जो है इसका प्रभावित करने वाला कारक है, नगरीकरण भी है, औद्योगिकरण भी है, तो यहाँ पे तीनों ऑप्शन ही करेक्ट है, तो इसलिए आपका हो जाएगा उपरोक्त सभी जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। संसार के किस महाद्वीप को लोगों का अस्थायी निवास नहीं है? तो आप सभी जानते हैं, क्या जानते हैं दोस्तों कि अंटार्कटिका का जो है, अंटार्कटिका, ठीक है, अंटार्कटिका जो ऐसा महाद्वीप है जो 98% जो है उसका भूभाग बर्फ से ढका हुआ है, इसलिए जो है दोस्तों वहां लोग अस्थायी निवास नहीं कर पाते हैं। तो ऑप्शन जो होगा बिल्कुल आपका बी जो होगा करेक्ट हो जाएगा। अंटार्कटिका को ही श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है, अंटार्कटिका को ही श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है और वैज्ञानिकों को समर्पित महाद्वीप भी अंटार्कटिका को ही कहा जाता है, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं जो है वर्ल्ड ज्योग्राफी पर अलग से वीडियो लाऊं तो नीचे कमेंट कीजिएगा, हो सके तो आज शाम तक एक वीडियो अपलोड कर देने की कोशिश करूंगा। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या पूछा जा रहा है। वीडियो अगर पसंद आए तो please like share and comment कीजिएगा ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके और मैं जल्द से जल्द आप लोग के लिए और भी वीडियोस ला सकूं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है। तो सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र पूछा गया है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र होता है आपका दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्र, दक्षिण पूर्वी एशियाई क्षेत्र जो होगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों विश्व का के किस क्षेत्र को सर्वाधिक जनसंख्या केंद्रित है, तो कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक जनसंख्या केंद्रित रहेगा, जहां पे आपका मैदानी क्षेत्र रहेगा वहीं सबसे ज्यादा जनसंख्या केंद्रित हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो मैदान, ठीक है, पठार और पर्वत, ये भी टॉपिक्स आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे एग्जाम में, तो इसे भी अच्छे से तैयारी करके जाइएगा। कुछ चीजें हैं मैं आप लोग को बता देता हूं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा बातों को, ठीक है। विश्व विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? चीन। क्या है दोस्तों, याद रखिएगा, चीन, ठीक है। कितना? नौ दशमलव पांच प्रतिशत है। उसके बाद आता है दोस्तों सर्वाधिक जनसंख्या वाला दूसरा नंबर पे आता है भारत, जो कि है सात दस सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत, ठीक है। उसके बाद आता है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका जो कि है आपका फोर पॉइंट सेवन परसेंट, ठीक है। कुछ कुछ चीजें और एक है जो कि आपको ट्रिक के माध्यम से बता देता हूं ताकि आप एग्जाम में कल कंफ्यूज ना हो। विश्व में क्षेत्रफल में सर्वाधिक पूछा जाए, अभी तो जनसंख्या में मैंने बता दिया, क्षेत्रफल में सर्वाधिक पूछा जाए तो एक ट्रिक होता है, याद रखिएगा, रुक, क्या दोस्तों, रुक, रुक चीन, रुक चीन अब आया भारत, रुक चीन अब आया भारत, ठीक है। तो यहां रू देख पा रहे हैं, रू, ठीक है। तो मैंने सर्वाधिक क्षेत्रफल में सर्वाधिक बड़ा देश पूछा है विश्व में, तो यहाँ पे रू से हो जाएगा आपका रूस, रू से हो जाएगा आपका रूस, ठीक है। उसके बाद क, क से हो जाएगा आपका कनाडा, क से क्या हो जाएगा कनाडा। चीन, चीन तो चीन का चीन ही होगा, ठीक है। अ से हो जाएगा आपका अमेरिका, ब से हो जाएगा ब्राजील, ब से क्या हो जाएगा ब्राजील, आया से हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया और उसके बाद भारत, ठीक है। तो विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला हम लोगों ने पढ़ लिया और विश्व में क्षेत्रफल वाला भी ट्रिक के द्वारा हम लोगों ने जान लिया कि कौन कौन सा देश है। तो रुक चीन आया भारत से आप लोग विश्व में सर्वाधिक बड़ा क्षेत्रफल वाला देश का आप लोग नाम इस तरह से याद रख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों एक चीज पूछा जाता है कि प्रायद्वीपीय महाद्वीप किसे कहा जाता है, तो यूरोप याद रखिएगा। महाद्वीपों का महाद्वीप मैंने बता दिया एशिया। द्वीपीय महाद्वीप किसे कहा जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। क्यों ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है, तो आप लोग जानते हैं कि भारत ये जो विश्व का मैप है उसमें यहाँ पे आप ऑस्ट्रेलिया को देखते होंगे और ऑस्ट्रेलिया जो है चारों तरफ से पानी से घिरा गया है। ऑस्ट्रेलिया जो है चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है, इसलिए ऑस्ट्रेलिया को जो है द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, ठीक है।
अगर आपसे पूछे कि नई दुनिया किस महाद्वीप को कहा जाता है, तो नई दुनिया कहा जाता है उत्तरी अमेरिका को, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये थे आपके आज की वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस सीरीज को कंटिन्यू रखूं तो आप लोग please like share and comment करके अपना फीडबैक दीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।